राम राम जी। आज htet के दो पेपर थे, दोनों पेपर में जो haryana gk आई थी उनके बारे में एक एक प्रश्न के बारे में डिटेल देखने के काम करांगे। देखो भाई, सबसे पहला प्रश्न क्या है कि हरियाणा सरकार की किस योजना के तहत हरियाणा के समस्त परिवारों का सामाजिक आर्थिक डाटाबेस तैयार किया जा रहा है। सबसे पहले है अंत्योदय परिवार उत्थान योजना। आपको याद होगा फरवरी 2021 के अंदर हरियाणा प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा 2021 फरवरी के अंदर दिन था गुरु रविदास जयंती, ठीक है, महान गुरु रविदास जो है, गुरु रविदास की जयंती जो थी उस जयंती के ऊपर एक घोषणा करी गई थी कि हरियाणा प्रदेश के अंदर जिन परिवारों की आय याद रखना एक लाख रुपए से कम है, एक लाख रुपए से जिनकी आय कम है उनको एक लाख अस्सी हजार रुपए तक की आय के सैलाब में लेके जाया जाएगा, ठीक है, सैलाब में लेके जाया जाएगा। दूसरी चीज, अभी कुछ दिन पहले हरियाणा सरकार ने घोषणा करी कि इसके लिए जो टाइमलाइन तैयार करेगी वो 2025 तक की तय करने का काम किया है। जबकि अंत्योदय परिवार उत्थान योजना जो है वो लागू कब हुई थी, तो याद रखना एक अप्रैल 2021 को लागू करी गई थी। फरवरी 2021 के अंदर गुरु रविदास जयंती पर अंत्योदय परिवार उत्थान योजना की घोषणा करी गई थी। जिनकी इनकम सालाना इनकम एक लाख रुपए है उसको बढ़ा करके एक लाख अस्सी हजार रुपये यानी गरीबी रेखा से ऊपर उसको पार किया जाएगा। दूसरी चीज इसमें याद रखना आपने टाइमलाइन कब तक की कि 2025 तक हरियाणा के जिनकी उम्र, जिनकी जो इनकम है एक लाख रुपया तक कम है या एक लाख रुपया तक है, उनको एक लाख अस्सी हजार तक 2025 में लेके जा जाओगा। फरवरी 2021 में घोषणा करी थी गुरु रविदास जयंती के ऊपर, जबकि एक अप्रैल 2021 को योजना क्या हुई थी, लागू हुई थी। अगली योजना है परिवार पहचान पत्र योजना। ये जो योजना जो है याद रखना चार अगस्त को, चार अगस्त 2020 को जो है इस योजना की शुरुआत हुई थी। परिवार पहचान पत्र योजना की शुरुआत हरियाणा के पंचकुला जिला जो है पंचकुला जिले से तैयार हुई थी। इसके तहत जितनी भी योजनाएं हैं, सब्सिडी है, सारा सौदा जो कर बुढ़ापा पेंशन है, कोई भी योजना हरियाणा सरकार की इसके तहत ऑटोमेटिक अपने आप लागू हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल यह आ जाएगा परिवार पहचान पत्र योजना चार अगस्त 2020 को शुरू हुई थी। अगली योजना मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना। इस मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना के तहत जिनकी इनकम एक लाख अस्सी हजार रुपए से कम है, यानी जो बीपीएल से नीचे आव है, जो ठीक है, जो बीपीएल से कम आव है एक लाख अस्सी हजार रुपए, उनको क्या किया जाएगा, पांच सौ रुपए पर मंथ हरियाणा सरकार देने का काम करेगी। यानी सालाना कितने हो गए, छह हजार रुपए साल के दिए जाएंगे। किसके तहत, मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना के तहत, ठीक है। तो तीनों योजना अपने ध्यान रखनी। अंत्योदय परिवार उत्थान योजना फरवरी 2021 के अंदर घोषणा गुरु रविदास जयंती पर करी गई थी, एक अप्रैल 2021 से लागू हुई थी। साल 2025 तक जिनकी इनकम एक लाख से कम है उनको एक लाख अस्सी हजार तक लेके जाया जाएगा। परिवार पहचान पत्र योजना पंचकुला से चार अगस्त 2020, मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना एक लाख अस्सी हजार से जिनकी इनकम कम है पांच सौ रुपए बिना साल के छह हजार रुपए इसके तहत देने का काम करा जाएगा। जिसने भी डी ग्रुप की तैयारी करनी है भाई, फरवरी में सौ परसेंट कंफर्म पेपर है, एनटी ने रिजर्व रख लिया, इबकड़ा बैम मना रही हो कदे उस जुकर पाछा बैम में रहे थे, सी वाला को नहीं होता, डी वाला फरवरी में कंफर्म है, चाहे पहला हफ्ता में हो चाहे आखिरी में हो, ठीक है। उस खातर स्पेशल बैच है लीसो ऐप के ऊपर, ये बैच आप ले सकते हो। इतने मास्टर अपना लाइव पढ़ाने का काम करेंगे। गूगल प्ले स्टोर से ऐप अपना डाउनलोड करना, पोस्टर पर क्लिक कर दियो, छियानवे जीरो निन्यानवे सत्तर हजार यो मोबाइल नंबर है।
अगला प्रश्न देखो भाई, वह जिला जहां पर हरियाणा में पहली बार ई चालान लागू किया गया था, ई चालान लागू करने का काम कहां पर किया गया था? तो याद रखना है हरियाणा प्रदेश की एक सिटी है जिस सिटी को हम के किस नाम से जाना है, याद रखना साइबर सिटी के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। मनोरंजन सिटी के नाम से जानते हैं, विश्व की कोल कैपिटल सेंटर का हब जिसको कहा जाता है, मिलेनियम सिटी के नाम से जिसको जाना जाता है, जहां पर ग्लोबल सिटी हरियाणा सरकार बनाने जा रही है, वो जिला कौन सा? वो जिला हरियाणा का गुड़गांव जिला है। गुड़गांव के अंदर जो है पहली बार हरियाणा प्रदेश के अंदर क्या लागू किया गया है? ई चालान जो है वो लागू करने का काम किया गया है। अगला प्रश्न देखिएगा, हरियाणा राज्य में प्रशासन के विदित प्रमुख कौन है? देखो इसमें हरियाणा राज्य जोड़ दिया जाए, हरियाणा शब्द ना भी जोड़ो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ा है। एक चीज मैं आपने कहूं, जो आप नेशनल जीके में पॉलिटी जब पढ़ो तो राज्यपाल के सारा सौदा पढ़ लियो भाई, राज्यपाल का लगभग ईसा को पेपर को नहीं होता, निन्यानवे परसेंट बस एक शब्द जोड़ते हैं, हरियाणा हरियाणा शब्द जोड़ते हैं, बात बराबर है, क्योंकि संविधान में अब तो जम्मू कश्मीर से लेकर जितने भी भारत के अट्ठाईस के अट्ठाईस राज्य सारे में राज्यपाल के सेम काम है जो उनसे हरियाणा में होंगे, ठीक है। तो राज्यपाल के सारे काम जरूर पढ़ लियो भाई, ठीक है। तो आपने याद रखना है राज्य का मुख्यमंत्री इसकी नियुक्ति अनुच्छेद एक सौ चौसठ के तहत राज्यपाल करने का काम करता है, आयुक्त है, महाधिवक्ता राज्य का राज्यपाल, बिल्कुल सही है। संविधान का अनुच्छेद एक सौ चौवन जो होता है, अनुच्छेद एक सौ चौवन के तहत जो शासन का मुखिया होता है वो कौन होता है? वो राज्य का राज्यपाल होता है। हरियाणा शब्द लाना तो इसका उत्तर कौन बदला, ठीक है। तो सारे पढ़ लियो, नहीं तो राज्यपाल दोबारा तक करवा दूंगा एक दिन सारा का सारा, ठीक है। बहुत बार प्रश्न आओ राज्यपाल के भाई। वो अवार्ड जो प्रशिक्षण में उत्कृष्टता है तो हरियाणा राज्य, हरियाणा राज्य द्वारा खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है। द्रोणाचार्य अवार्ड सही उत्तर है, लगभग ये करके आए हो, गलत उत्तर है। देखो क्योंकि हरियाणा राज्य दे रखा, द्रोणाचार्य अवार्ड कौन दे? पंद्रह लाख रुपए मिला, केंद्र सरकार दे द्रोणाचार्य अवार्ड, बात समझ गए। कौन सी देव? सेंट्रल गवर्नमेंट देने का काम करती है। जबकि गुरु वशिष्ठ अवार्ड बहुत बार जिक्र किया, भगवान राम के गुरु थे, गुरु का काम क्या करना, गाइडेंस देना है, और जो खेलों में उत्कृष्टता गाइडेंस देने का काम करता है वो कौन है? गुरु वशिष्ठ अवार्ड जो है आपने याद रखना खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है। द्रोणाचार्य अवार्ड पंद्रह लाख रुपए इनामी राशि है, केंद्र सरकार देने का काम करती है। महाराणा प्रताप अवार्ड जो है गुरु वशिष्ठ अवार्ड में इनामी राशि कितनी है? दो लाख रुपए इनामी राशि है। महाराणा प्रताप अवार्ड में भी इनामी राशि कितनी है? दो लाख रुपए। और ये किसको दिया जाता है? खेलों में आजीवन योगदान के लिए पुरुषों को दिया जाओ हरियाणा में, ठीक है। खेलों में आजीवन योगदान के लिए पुरुषों को दिया जाता है ये दो लाख रुपए। जबकि जो पुरुष और महिलाओं को कौन सा दिया जाता है? तो रानी लक्ष्मीबाई अवार्ड जो है हरियाणा में वो महिलाओं को खेलों में आजीवन योगदान के लिए दो लाख रुपए इनाम राशि दी जाती है। साल उन्नीस सौ इकसठ के अंदर अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत हुई थी, पंद्रह लाख रुपए इसके तहत केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो गुरु वशिष्ठ अवार्ड इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा। अगर आपने एसएससी जीडी की तैयारी करनी है तो दो सौ निन्यानवे रुपया में पूरा बैच मिलेगा अपना एसएससी जीडी का रिकॉर्डेड बैच है पूरा का पूरा। इसके अलावा सीजीएल का बैच आप दे सको, जो भी आपने बैच लेना पढ़ना है लीसो से सस्ता पूरे हिंदुस्तान के अंदर कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, दिल ठोक के कहता हूं। लीसो ऐप अपने अपने फोन में डाउनलोड करिए, गुरु दक्षिणा समझिए मेरे को दी आपने, और जो भी आपने लेना है आप लीसो ऐप के ऊपर जो पोस्टर देखो उस पर क्लिक करके आप ले सकते हो, ठीक है।
ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट विकसित किया जा रहा है, यानी गुड़गांव के अंदर जो है ग्लोबल सिटी, विश्व की सबसे बड़ी ग्लोबल सिटी बनाई जा रही है, उस ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट को कौन बनाने का काम करेगा? H S I I D C Haryana सरकार, या फिर जी एम डी ए, या फिर एम डी ई ए, या फिर हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण। तो आपने याद रखना H S I I D C जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सतासठ के अंदर जो था इसकी स्थापना हुई थी। इसके द्वारा जो है गुड़गांव का जो है ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट जो है उसको क्या किया जा रहा है, तो विकसित करने का काम किया जा रहा है। अगला प्रश्न देखिएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा का भारत में कौन सा स्थान है? ग्यारहवां है, इक्कीसवां है, पंद्रहवां है, अठारहवां। देखो क्षेत्रफल की दृष्टि से इक्कीसवां किस किस को मिलाकर, यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश प्लस भारत के राज्य, अगर नो देर क्या, ठीक है, तो याद रखना अपना इक्कीसवां सीधा दे दिया इसका मैं क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगर ऑप्शन में मान लिया बीसवां भी हो तो बीस वाला भी ठीक माना जाएगा। क्यों माना जाएगा? क्योंकि वो सिर्फ राज्यों के हिसाब से, ठीक है, सिर्फ राज्यों के हिसाब से आपने याद रखना है, क्योंकि लद्दाख जो है केंद्र शासित प्रदेश आपने याद रखना, ठीक है, उसका क्षेत्रफल हरियाणा से ज्यादा है, ठीक है, याद हो जाएगा आपका। यानी यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों को मिलाकर के स्थान कौन सा हरियाणा का इक्कीसवां स्थान है, जबकि सिर्फ राज्यों राज्यों में पूछे तो हरियाणा का स्थान कौन सा आ जाएगा, फिर हरियाणा का बीसवां स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से। हाँ, अठारहवां स्थान किसमें हरियाणा का, तो आपने याद रखना जनसंख्या की दृष्टि से हरियाणा का स्थान जो है वो कौन सा है, तो याद रखना आपने अठारहवां स्थान जनसंख्या की दृष्टि से हरियाणा प्रदेश का है। अगला प्रश्न देखिएगा भाई, हरियाणा के पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित की गई सीटों की संख्या पच्चीस प्रतिशत, तैंतीस, साठ या फिर छियासठ या फिर पचास। तो बिल्कुल अभी जोर शोर से जो है पचास फीसदी, पचास परसेंट जो है हरियाणा के अंदर जो है जितनी पंचायतें बनी उसका फिफ्टी परसेंट कौन बनी है, महिलाएं बनी है। पचास प्रतिशत जो है आरक्षण देने का काम किया गया, तैंतीस प्रतिशत से बढ़ाकर के पचास प्रतिशत करने का काम किया है, कर दिया, बड़ी अच्छी बात है। ये भी नू ला लो आदत गणी लुगाइया ना ओलम सप्त ले है। और मेरी ड्यूटी लग रही थी एक सरपंच तक सब दिलाने में भी, क्योंकि कर्मचारियों के लगा देते हैं सरकार, तो वहां मैं एंकरिंग कर रहा था, तो बेचारी ओलम सप्त ले हुए, ओलम सप्त लेके बोले मैं बैर नहीं रखूंगी, बिना पक्षपात के काम करूंगी। मैं कहा देखियो तमने लाइट मिलेगी सरपंच देवा कदे अनु कहते ना मैं तुम्हारा डांगराना में लाऊंगी, पक्षपात ना करिए। मैं कहा ओलम सारी हूं तो ओला का एक फायदा भी, ओला का कहडिया बच्चा नुए कौन बेरा पटता, ओला का भी त्रै सूर्या है जो जय सूर्या है कौन बेरा कौन पटता। तो पचास फीसदी आरक्षण कर दिया, बहुत अच्छा काम। हाँ, एक चीज और आपने याद रखनी है, जो बीसीए वर्ग जो है हरियाणा के अंदर पंचायती राज में बीसीए वर्ग को आठ फीसदी आरक्षण हरियाणा सरकार ने दिया है। न्यायमूर्ति दर्शन सिंह जो है उनकी अध्यक्षता के अंदर ये आयोग बनाया गया था, ठीक है। बीसीए के अंदर आठ प्रतिशत, अगले पेपर में पक्का होगा, डी ग्रुप में देख लियो, आठ प्रतिशत बीसीए के लिए आरक्षित करने का काम किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से लघुत्तम यानी सबसे छोटा वन्यजीव अभयारण्य पूछ रखा हरियाणा का कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भिंडावास आप सबने बेरा के झील भी है और हरियाणा की सबसे बड़ी क्या है, सबसे बड़ी आर्द्र भूमि जो हरियाणा की कौन सी है, भिंडावास जो है वो सबसे बड़ी हरियाणा प्रदेश की आर्द्र भूमि है। और भिंडावास और कालेसर इन दोनों को किसके अंदर शामिल करने का काम किया गया है, बिंडावास और कालीसर जो है इन दोनों को किसके अंदर शामिल किया गया? तो आपने याद रखना है रामसर साइट जो है ईरान की, उस रामसर साइट के अंदर इन दोनों को शामिल करने का काम किस किस को किया गया है? बिंडावास को और दूसरा कौन सा? कालीसर को किया गया है। नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य रेवाड़ी है, सरस्वती वन्यजीव अभ्यारण्य जो आपने याद रखना है हरियाणा के दो जिले हैं जिनकी सीमाओं के अंदर है, ये कैथल है, दूसरा कौन सा है? केयू यानी कुरुक्षेत्र और कैथल के अंदर, ठीक है। छिलछिला वन्यजीव अभ्यारण्य हरियाणा के कुरुक्षेत्र के अंदर पड़ता है, छोल छोल का छोटा कर दिया, नो याद रखना, ठीक है, सबसे छोटा। और इसी छिलछिला को एक नाम से जाना जाता है, कौन सा है वो नाम? स्योठी वन के नाम से हरियाणा के किस वन्य जीव अभ्यारण्य को जाना जाता है? तो स्योठी वन के नाम से किसको जाना जाता है? छिलछिला को जाना जाता है। कालेसर सबसे बड़ा है और छोटा कौन सा? छिलछिला कुरुक्षेत्र का, जिसको किस नाम से जाना जाता है? स्योठी वन के द्वारा। अगला प्रश्न देखिएगा, हरियाणा का वह जिला जहां पर डोलोमाइट नाम का खनिज पदार्थ पाया जाता है। सबने बेरा हरियाणा में सबसे घने खनिज पदार्थ कड़ा हुआ है तो महेंद्रगढ़ जिला के अंदर वो है, लेकिन फिर भी देखो जिसका लास्ट में ite mite mite site, ite mite site, देखो आइट माइट साइट, ये तीनों शब्द लागते हो, आंख बंद करके उसका उत्तर महेंद्रगढ़ हो गया, ठीक है। जैसे बर्मिकुलाइट है, इसके अलावा कैल्साइट है, काइनाइट है, ठीक है, यानी जिसका पाछा आइट माइट साइट तीनों शब्द लगते वो कड़ा पाओगा, महेंद्रगढ़ के अंदर पाओगा। एक और खनिज पदार्थ है जो बहुत कम पूछा गया, फेल्सपार। ये जो फेल्सपार खनिज पदार्थ है ये भी हरियाणा के कौन से जिले के अंदर पाया जाता है? ये भी महेंद्रगढ़ जिले के अंदर पाया जाता है, ठीक है। बर्मिक्यूलाइट हो गया, काइनाइट हो गया, कैल्साइट हो गया, आइट माइट साइट तीनों जिसका पाछा लगा वो महेंद्रगढ़ के अंदर ही मिलेंगे, ठीक है। फेल्सपार कड़ा है महेंद्रगढ़ के अंदर है। खोड़िया नृत्य हरियाणा में किस अवसर पर किया जाता है? होली शादी के अवसर पर। तो बारात जाने के बाद में जो है, जो महिलाएं जो है घर के लुगाई अपना नाचा करा, वो शादी बारात जाने के बाद में खोड़िया नृत्य, और खोड़ा नृत्य बूढ़ा बुढ़िया मरने के बाद में कराया जाओ, ठीक है। अगला प्रश्न देखो भाई की है, यू जेबीटी वाला आ गया भाई, पीआरटी वाला। हरियाणा राज्य के चुनाव आयुक्त पूछ रहे क्या कौन है? अनुराग अग्रवाल है। धनपत सिंह बहुत बार जिक्र करे आपने इसका, वो बिस्कुट खा के धनपत सिंह ने हट गया, ठीक है। तो याद रखना धनपत सिंह जो है हरियाणा के क्या है, मुख्य चुनाव आयुक्त है वर्तमान समय में श्रीमान धनपत सिंह। वी उमाशंकर जो है प्रधान सचिव है मुख्यमंत्री हरियाणा के। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वो नायक जिसकी मृत्यु काबुल के अंदर हुई थी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वो नायक याद करिएगा, रेवाड़ी के रामपुरा के अंदर नौ दिसंबर, नौ दिसंबर अठारह सौ पच्चीस को रेवाड़ी के रामपुरा के अंदर जिसका जन्म होता है और मृत्यु कब होती है तो याद रखना तेईस सितंबर, तेईस सितंबर अठारह सौ तिरसठ को अफगानिस्तान के काबुल के अंदर महान देशभगत राव तुलाराम जो है, राव तुलाराम की मृत्यु होती है, शहादत होती है कहां पर? रेवाड़ी के अंदर। इसलिए प्रत्येक तेईस सितंबर को हरियाणा शहीदी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अहिरवाल का नायक कहा जाता है इनको, और रेवाड़ी को क्या कहा जाता है तो आपने याद रखना अहिरवाल का लंदन किसको कहा जाता है? रेवाड़ी को अहिरवाल का लंदन कहा जाता है। तेईस सितंबर अठारह सौ तिरसठ को अफगानिस्तान के काबुल के अंदर इनकी क्या होती है? मृत्यु होती है। जन्म नौ दिसंबर अठारह सौ पच्चीस को इनका जन्म हुआ था, काबुल के अंदर इनकी मृत्यु बहुत कम उम्र के अंदर हुई थी।
देखो भाई, हरियाणा लोक सेवा आयोग के बारे में कुछ कथन दिए गए, उनके बारे में आपने बताने का काम करना है। सबसे पहले संविधान का अनुच्छेद 315 एक काम कहता है कि प्रत्येक राज्य का अपना एक लोक सेवा आयोग होगा, यानी जब भी नया राज्य बनेगा तो उसे दिन लोक सेवा आयोग बनाना पड़ेगा। तो हरियाणा कब बना था? 1 नवंबर 1966 को हमारा हरियाणा प्रदेश बना था। तो 1 नवंबर 1966 को जो है हरियाणा लोक सेवा आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद 315 के तहत किया गया था। एचएसएससी का गठन 28 जनवरी 1970 को किया गया था। एचएसएससी संवैधानिक निकाय नहीं है, जबकि ये जो है एचपीएससी जो है संवैधानिक निकाय है। इसका पहला देखिए, आयोग में एक अध्यक्ष तथा अधिकतम 8 सदस्य होते हैं। यह बात बिल्कुल सही है भाई, 8 मेंबर हो एचएसएससी के अंदर, ठीक है, एक अध्यक्ष और अधिकतम 8 सदस्य हो सकते हैं। अध्यक्ष तथा अन्य सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। देखो आज ही आज राज्यपाल के 3 प्रश्न आ रहे दो पेपर में, ठीक है, यानी राज्यपाल किस किस की नियुक्ति करा है यो तो रट लियो सारा सौदा की, ठीक है, तो याद रखना बिल्कुल सही है, दोनों सत्य हैं, 1 और 2, ठीक है। अधिकतम 8 सदस्य होते हैं, राज्यपाल इनकी नियुक्ति करता, अनुच्छेद 315 के तहत गठन हुआ था, 1 नवंबर 1966 को एचपीएससी बनाया गया था। हरियाणा की सबसे ऊंची पहाड़ी श्रृंखला मोरनी हिल कहां पर है, ये बात पूछ रखी है। तो सबने बेरा मोरनी हिल कड़ा पड़ा तो पंचकुला के अंदर पड़ा। सबसे ऊंची चोटी इसकी कौन सी है? तो करो है, जिसकी ऊंचाई 15-14 मीटर, ठीक है, और 652 मीटर जिसकी ऊंचाई किसकी है? तो याद रखना है ढोसी की पहाड़ियों में कुलताजपुर गांव के अंदर जो है नीचे जो अरावली जो है, अरावली की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। निम्न में से कौन सा मंदिर हरियाणा के कैथल जिले के अंदर शामिल है? कड़ा है कैथल के अंदर कौन सा मंदिर है? देखो ये भगत एक नंबर दे रहा है, पंचमुखी ने ठीक कर रहा है। सर्वेश्वर महादेव मंदिर, बिरला मंदिर, अंबकेश्वर महादेव मंदिर जहां पर शिवलिंग से खून निकला था, अंबकेश्वर महादेव मंदिर कड़ा पड़ा तो हरियाणा के कैथल जिले के अंदर है अंबकेश्वर महादेव मंदिर। अगला प्रश्न देखिएगा भाई, फिर परिवार पहचान पत्र योजना आ गया। इस योजना के तहत हरियाणा के सारे परिवारों का डाटाबेस तैयार किया जा रहा है, ठीक बात है। सारी सब्सिडी और छात्रवृत्ति इस योजना से जोड़ी जाएगी। 1 और 2 दोनों कथन इसके क्या है, बिल्कुल सत्य है, राइट है। गुड़गांव महानगरीय विकास प्राधिकरण, देखो हरियाणा के अंदर 3 विकास प्राधिकरण है। पहला कौन सा है? गुरुग्राम है, उसके बाद कौन सा बनाया गया है, नंबर 2 कौन सा है, तो याद रखना है फरीदाबाद है, और तीसरा किसको बनाया गया है, तो याद रखना तीसरा पंचकुला को बनाया गया है, पंचकुला को, ठीक है। तो गुड़गांव का पूछ रखा तो गुड़गांव विकास महानगर जो प्राधिकरण है इसकी स्थापना 12 अगस्त 2017 को हुई थी। 3 जो है महानगर हरियाणा के अंदर गुड़गांव, फरीदाबाद और तीसरा कौन सा, पंचकुला सबसे लेटेस्ट बनाया गया। तो आपने याद रखना 12 अगस्त 2017 को जो है गुड़गांव महानगरीय विकास प्राधिकरण की स्थापना करने का काम किया गया था। केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म 1969 के अंदर जो है हरियाणा के हिसार जिले के अंदर जो केंद्रीय केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म की स्थापना करने का काम किया गया था। ये थे भाई प्रश्न आज के पेपर के, कैसे लगे, आपका स्कोर कितना बना, सारा सारे कमेंट कर दियो। लीसो ऐप डाउनलोड करना है। जय हिंद, भारत माता की जय। कमेंट जरूर करियो सारा के।